देखिए, आज मैं आपके लिए जो है christmascap लेके आई हूँ। ये प्रोजेक्ट जो है हमने बहुत ही इजी वे से बनाया हुआ है। जैसा कि हम जानते हैं क्रिसमस आ रहा है तो बच्चों में काफ़ी क्रेज़ होता है कि वो जो है सेंटा की कैप पहने। तो आप आप घर पे आराम से बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, किसी के लिए भी आप ये जो है कैप बना सकते हैं। अगर आपको क्रिसमस ट्री डेकोरेट करना हो उसके लिए भी ये कैप जो है आप आसानी से बना सकते हैं। ये हमने जो है सिंपल वे से बनाई हुई है, बिगनर्स भी इसे ईज़िली बना सकते हैं। तो चलो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
देखिए, ये प्रोजेक्ट बनाने के लिए हमने सिलाई में जो है सिक्सटी स्टिचेस डाले हुए हैं। हम ये जो है हैट बना रहे हैं new born to six month baby के लिए। उसके बाद हमने जो है इसके फंदे डालने के बाद हमने इसकी जो है आठ सिलाइयाँ कर दी हैं। उसमें हमने ये फ़र वाला बॉर्डर बनाया है। ये फ़र वाला बॉर्डर जो है मेरे चैनल पे ऑलरेडी इसका वीडियो है, मैं आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से इसे देख लीजिएगा। इस फर वाले बॉर्डर के हमने टोटल जो है आठ सिलाइयाँ की हैं, जिसमें हमने इस फर के बॉर्डर को टू बार जो है रिपीट किया है, क्योंकि इस फर बॉर्डर की जो है हमारी एक जो है पैटर्न कंप्लीट होता है चार सिलाइयों में, तो हमारी ये टोटल आठ सिलाइयाँ हैं। तो हमने इस पैटर्न को जो है टू टाइम्स रिपीट किया है, आठ सिलाइयाँ दी हैं। उसके बाद हम अपनी राइट साइड में हैं। अब हमने क्या करना है, राइट साइड में हम अब अपना धागा चेंज कर लेंगे। रेड कलर का धागा जो है हम यूज़ करेंगे इसमें। अब देखिए, हमने इसमें जो है नौ नंबर की सिलाई का यूज़ किया है। अब हम यहाँ पे इसके जो है रेड वाला धागा जो है अटैच कर लेंगे। देखिए, हमने अपना रेड धागा अटैच कर लिया है। इसके आगे हमने क्या करना है, अब यहाँ पे जो है दो फंदों का एक कर लेंगे इस तरीके से। ये हमने कर दिया दो फंदों का एक। अब हमने ये रो जो है अपनी पूरी सीधी सीधी बनानी है यहाँ तक एंड तक, जब तक कि हमारे पास यहाँ पे जो है तीन फंदे रह जाएंगे, तब तक हम इस रो को जो है रेड कलर से सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर देंगे। देखिए, हमने अपनी रो जो है सारी सीधी सीधी बना के कंप्लीट कर दी है। एंड में अब हमारे पास यहाँ पे तीन स्टिचेस बचे हैं। इस तरीके से अब हम इसे दो का एक कर देंगे यहाँ पे और एज स्टिच हम जो है अपना सीधा बना के कंप्लीट कर देंगे। अब हम जो है अपनी रॉन्ग साइड में टर्न हो जाएंगे। इसमें हम क्या करेंगे, एज स्टिच उतार देंगे। बाकी सारी सिलाई हमने जो है उल्टी उल्टी बना देनी है। इस सिलाई में हमने कोई भी फंदा जो है घटाना या बढ़ाना नहीं है। ये रॉन्ग साइड है, हमने इसमें सारे अपने फंदे जो है उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट कर देने हैं। देखिए, हमने अपनी जो है रो सेकंड रॉन्ग साइड से उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर ली है।
टर्न हो जाएंगे, अपनी रो थर्ड में आएंगे। फर्स्ट रो में हमने क्या किया था, एक फंदा बनाया था, उसके अगले में दो का एक किया था। सेकंड जो थी हमारी रॉन्ग साइड थी, सारी हमने उल्टी बना दी है, उसमें कोई भी फंदा हमने घटाया या बढ़ाया नहीं है। अब ये हमारी रो थर्ड है, इसमें हम क्या करेंगे, एज स्टिच उतार देंगे और सारे फंदे हमने राइट साइड से सीधे सीधे बना देने हैं। इसमें भी हमने कोई फंदा जो है घटाना या बढ़ाना नहीं है। ये हमारी रो थर्ड है जिसे हम सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर देंगे। हमने जो है अपनी रो थर्ड राइट साइड से सीधे सीधे बना के कंप्लीट कर दी है। इसके बाद हम टर्न हो जाएंगे, रॉन्ग साइड में आएंगे। इसमें भी जो है एज स्टिच उतार के बाकी हमने अपनी सारी सिलाई उल्टी उल्टी कर लेनी है, कोई भी फंदा घटाना या बढ़ाना नहीं है। यही रो वन टू फोर को हमने बार बार रिपीट करते जाना है जब तक हमारे पास जो है एंड में टेन स्टिचेस ना रह जाएं, तब तक हम इसे इसी तरीके से बनाते जाएंगे। रो वन टू फोर को कंप्लीट कर देंगे। पहले मैं ये जो है फोर्थ रो कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि हम जो है रो नेक्स्ट कैसे बनाएंगे। देखिए हमने जो है रॉन्ग साइड से अपनी रो कंप्लीट कर ली है, रो फोर्थ थी हमारी। अब हम दोबारा से अपनी रो फर्स्ट पे आएंगे। जैसे हमने यहाँ से रो वन टू फोर बनाई है, वैसे ही हमने रो वन टू फोर को रिपीट करना है। रिपीट कैसे करना है, जो फर्स्ट रो हमारी होगी उसमें हमने एज स्टिच उतार देना है, फिर धागा थोड़ा सा हम इस तरीके से टर्न कर लेंगे, यहाँ पे दो का एक कर देंगे। यही है रो फर्स्ट में हमने क्या करना है, दो का एक करना है, एक फंदा बना के इस साइड से, और यहाँ पे भी जो है हमने दो का एक करना है, उसके बाद ये वाला फंदा बना देना है। फिर जो बाकी की तीन रोएं आएंगी उनमें हमने जो है सीधी साइड से सीधा और उल्टी साइड से उल्टा बना देना है, कोई भी घटाना बढ़ाना नहीं है। इसी तरीके से हम जो है रो वन टू फोर को कंटिन्यू करेंगे जब तक हमारे पास जो है टेन स्टिचेस ना रह जाएं। अब हम इसे इसी तरीके से कंटिन्यू करते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए हमने जो है अपनी सिलाई वन टू फोर को बार बार रिपीट किया है। सिलाई हमारी वन टू फोर क्या थी, फर्स्ट सिलाई में जब हम आएंगे, जब हम रेड कलर का धागा अपना अटैच करेंगे तो यहाँ से एक फंदा बनाएंगे, उसके नेक्स्ट में हम जो है दो का एक कर देंगे। फिर इस सिलाई को कंटिन्यू करेंगे, एंड तक जाएंगे। जब हमारे पास तीन स्टिचेस रहेंगे उसमें जो है पहले हम दो का एक कर देंगे, फिर लास्ट वाला एक बना देंगे, रॉन्ग साइड से उल्टी सिलाई दे देंगे। फिर थर्ड सिलाई आएंगे राइट साइड से उसे सीधा बना देंगे, फोर्थ सिलाई रॉन्ग साइड से भी उल्टी बना देंगे। यही जो है सिलाइयाँ हमारी वन टू फोर को बार बार हमने जो है रिपीट करते जाना है। एंड में यहाँ तक हमें देखिए ये जो है पूरी जो है इसकी शेप जो है ए की तरह बनी हुई है, ये जो है ए शेप जो है बनके तैयार हुआ है। अब हमारे पास अभी ट्वेल्व स्टिचेस हैं, जिसमें से हमने जो है अभी टू और स्टिचेस जो है यहाँ पे बंद करने हैं।
देखिए, हमने जो है अपनी सिलाई वन टू फोर को बार बार रिपीट किया है। सिलाई हमारी वन टू फोर क्या थी? फ़र्स्ट सिलाई में जब हम आएँगे, जब हम रेड कलर का धागा अपना अटैच करेंगे तो यहाँ से एक फंदा बनाएँगे, उसके नेक्स्ट में हम जो है दो का एक कर देंगे। फिर इस सिलाई को कंटिन्यू करेंगे, एंड तक जाएँगे। जब हमारे पास तीन स्टिचेस रहेंगे उसमें जो है पहले हम दो का एक कर देंगे, फिर लास्ट वाला एक बना देंगे, रॉन्ग साइड से उल्टी सिलाई दे देंगे। फिर थर्ड सिलाई आएँगे, राइट साइड से उसे सीधा बना देंगे, फोर्थ सिलाई रॉन्ग साइड से भी उल्टी बना देंगे। यही जो है सिलाइयाँ हमारी वन टू फोर को बार बार हमने जो है रिपीट करते जाना है। एंड में यहाँ तक हमें देखिए ये जो है पूरी जो है इसकी शेप जो है ए की तरह बनी हुई है, ये जो है ए शेप जो है बनके तैयार हुआ है। अब हमारे पास अभी ट्वेल्व स्टिचेस हैं, जिसमें से हमने जो है अभी टू और स्टिचेस जो है यहाँ पे बंद करने हैं। देखिए एज स्टिच हम उतार देंगे। सेम उसी तरीके से यहाँ पे जो है हम पहले दो का एक कर देंगे इस तरीके से, फिर सारे फंदे हम यहाँ तक एंड तक जब तक हमारे पास तीन फंदे ना रह जाएं सीधे सीधे बना देंगे। ये देखिए अब इन दो का भी एक कर देंगे और एंड वाला ऐसे ही बना के कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए हमारी जो है ये सेंटा की कैप बन के तैयार हो गई है। अब हम इन फंदों को जो है यहाँ पे रॉन्ग साइड से बंद कर देंगे दो का एक करके। ये देखिए हमारे पास यहाँ पे जो है एंड में दस फंदे बचे हुए हैं। हमने सिक्सटी फंदों से जो है ये प्रोजेक्ट अपना स्टार्ट किया था। देखिए हमने इसे जो है बंद कर दिया है। अब हम इसके लिए पहले जो है पम पम तैयार करेंगे। देखिए हमने यहाँ पे अपना वाइट कलर का धागा लिया है। इस तरीके से हम जो है अपनी चार फिंगर्स में डाल देंगे और इसे हम जो है थर्टी टाइम्स राउंड दे देंगे। देखिए हमने इसे जो है थर्टी टाइम्स राउंड दे दिया है। अब हम इसे इस तरीके से जो है निकाल देंगे। ये देखिए निकालने के बाद सेंटर में हम इसे इस तरीके से जो है नॉट लगा देंगे। जैसे हम नॉर्मल पम पम बनाते हैं उसी तरीके से हम इसे बना के तैयार कर देंगे। ये हमारा पम पम जो है रेडी है। हमने इसे इस तरीके से नीचे से जो है बांध दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे इसके साथ अब हम यहाँ पे इसे अटैच कर लेंगे। देखिए आप कुछ इस तरीके से नीडल्स डाल देंगे इसके अंदर।
यहाँ पे अब हम इसे इस तरीके से जो है ऐसे करेंगे। ये देखिए आप, इस तरीके से अब हम इसे सिक्योर कर देते हैं। देखिए हमने यहाँ पे इसे अटैच कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसे टर्न कर देंगे और इसे हम सारा यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर देंगे। जैसे हम नॉर्मल स्टिचिंग करते हैं उसी के अकॉर्डिंगली हम इसे अब स्टिच कर लेते हैं। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने जो है अपनी हैट जो है सेंटा की सी ली है। ये देखिए आप, हमने इसकी स्टिचिंग कर ली है। जो हमारा वाइट वाला पोर्शन था उसे हमने वाइट धागे से स्टिच कर लिया है। हमारी जो है सेंटा की हैट बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। ये हमने ज़ीरो मंथ टू सिक्स मंथ के बेबी के लिए बनाई हुई है। आपको जिस भी साइज़ के बच्चे के लिए बनानी हो या बड़े के लिए बनानी हो, आप जो है अपनी कैप का साइज़ वो डाल दीजिए। उसके बाद आप सेम प्रोसीजर से इससे बनाते जाइए। जिस तरीके से हमने रो वन टू फोर को बार बार रिपीट किया है उसी तरीके से आप इसे रिपीट करते जाइए। देखिए हमने बिल्कुल जो है आपको इजी वे से इसे बनाना बताया हुआ है। क्रिसमस आ रही है तो बच्चों को काफ़ी क्रेज़ होता है कि वो जो है सेंटा कैप पहने। आप घर पे इसे आराम से बना सकते हैं। आपको अगर क्रिसमस ट्री को डेकोरेट करना हो उसके लिए भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी वे से हमने इसे बनाया है। आप इस तरीके से ज़रूर एक बार इस कैप को बनाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.